Hello friends, welcome back to my channel. आज मैंने बनाई है maggi. maggi तो आपने बहुत खाई होगी, बट एक बार इस स्टाइल से ज़रूर बना के देखना। अगर आपको पसंद आएगी तो कमेंट करना, लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। So let's start with our recipe. सबसे पहले यहाँ लेना है तेल तड़के के लिए। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। तो यहाँ मैं दो पैकेट के हिसाब से तड़का रख रही हूँ। अब इसमें मैं डाल रही हूँ करी पत्ता। तो 10-12 करी पत्ते लिए हैं मैंने। अब इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ मैं दो हरी मिर्च यूज़ कर रही हूँ। इसमें अच्छा खासा तीखा हो जाएगा। आप जितना ज़्यादा तीखा पसंद करते हो उस हिसाब से लेना। हरी मिर्च भुन चुकी है। इसमें मैं डाल रही हूँ गाजर, जिसे मैंने थोड़ा सा लंबा लंबा सा कट कर लिया था। साथ ही इसमें डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ टमाटर, जिसे मैंने थोड़ा सा चॉप कर लिया था बारीक। और इसमें डाल रही हूँ मैं ग्रीन पीस। अगर आपके पास ग्रीन पीस अवेलेबल नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। इसकी जगह मूंगफली का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इसे थोड़ा सा भून लेना है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ लहसुन और धनिया पत्ता का पेस्ट, छोटा सा आधा चम्मच। इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा हमारी maggi का। इसे थोड़ा सा भून लेना है और अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च। तो थोड़ी सी मोटी मोटी सी मैंने कट कर ली है शिमला मिर्च ताकि इसका एक क्रंची सा फ्लेवर बना रहे। और इसे पहले नहीं डालते हुए आखिरी टाइम में डाल रही हूँ ताकि उसका क्रंच अच्छे से मिले। और इसमें मैं डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ टमाटर जिसे मैंने बारीक चॉप किया था। साथ ही इसमें डाल रही हूँ नमक। तो यहाँ छोटा आधा चम्मच नमक ले रही हूँ मैं। सिर्फ सब्जियों के हिसाब से नमक लेना है क्योंकि maggi में ऑलरेडी काफ़ी नमक होता है। तो इसे कर लेंगे मिक्स, इसे ढककर पका लेंगे जब तक कि हमारे टोमेटोज़ अच्छी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। लेकिन उससे पहले डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हो। और बस इसे ढककर पका लेना है जब तक टोमेटो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। दो मिनट में टोमेटो सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे थोड़ा सा मिक्स कर कर दिखा देती हूँ। कितना अच्छा सा ये मसाले का कलर आया है, आप देख सकते हो एकदम परफेक्टली बन चुका है। तो इसमें अब डालना है tomato sauce. तो करीब दो से तीन टेबल स्पून tomato sauce ले रही हूँ मैं। साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ origano. इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है इस maggi का, तड़के वाली maggi का। तो बस आधा छोटा चम्मच ही origano लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं। इसे कर लेंगे हम मिक्स। और अब इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ मैं दो ग्लास पानी ले रही हूँ। जिस तरह से maggi के पैकेट पे लिखा जाता है जितना पानी का क्वांटिटी रखना है उस हिसाब से ही मैं यहाँ ले रही हूँ। और इसे बॉईल होने देंगे, लेकिन उससे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ कटा हुआ धनिया पत्ता। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ जो maggi वाला टेस्ट मेकर आता है, जो अंदर पैकेट्स आते हैं, बस वो दो पैकेट इसमें डाल देने हैं। तो टेस्ट मेकर प्लस हमारी जो सब्ज़ी वाला तड़का है, इससे maggi का टेस्ट आप गेस कर सकते हो कितना ज़्यादा डिलीशियस होने वाला है। तो पानी जैसे ही बॉईल होने लगेगा हम इसमें डाल देंगे maggi. तो यहाँ पर मैंने गेहूँ वाला maggi यूज़ किया है, आप चाहे तो मैदे वाला भी ले सकते हो, थोड़ा सा हेल्दी हो इस हिसाब से मैंने लिया है यहाँ गेहूँ वाला। तो इसे हम थोड़ा सा ढककर पका लेंगे ताकि जल्दी से ये पक जाए।
आप बारिश के मौसम में ये maggi बना के खा सकते हो, इवनिंग टी टाइम snacks में बना के खा सकते हो। बहुत ही ज़्यादा इसे सब्जियों के ट्विस्ट से मैंने हेल्दी बनाया है, तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करना। बच्चे बड़े और सबको पसंद आने वाली ये जो रेसिपी है हमारी maggi. सो अगर पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करना, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना। तो हमारी maggi बनकर एकदम रेडी है। मैं इसे करूँगी मसाला टी के साथ सर्व। मुझे बताना आपने कैसे किया। Thank you so much.